मैं तो पहली बार विधानसभा के लिए सक्रिय हुआ, इससे पहले मैं कभी सक्रिय नहीं हुआ।
तो ज़्यादातर अब कांग्रेस की तरफ रुख कर रहे हैं, क्या बात है, ज़्यादा टिकटार्थी हो गए हैं कांग्रेस में।
मैं नहीं कह रहा, लोग कह रहे हैं, सबके मन पे कांग्रेस कांग्रेस है।
तो मान लीजिए आप ही के पार्टी से कई सारे टिकटार्थी हैं, आपको टिकट ना दिया जाए।
मैं टिकट की दौड़ में हूं तो मैं मेरा छत्तीसगढ़ में कारोबार छोड़ के मैं यहाँ हल्का में दिन रात पूरी मेहनत कर रहा हूँ।
लोग क्यों चुने सुनील को, सुनील में क्या है?
जैसे हल्का ने वोट दिए थे बेचारी बेचारी करके, उस तरीका से हल्का का विकास तो नहीं है, उसने खुद का विकास जरूर किया। सीर के काम है, साजले काम है, उनमें सुनील अग्रणी रहता है या नहीं रहता।
गांव की लहर बाकी गांव गोहान तक पहुंची या नहीं पहुंची? नमस्कार, आप Kaithal bag news देख रहे हैं। मैं हूं अजय। कलायत हलके में उम्मीदवारों की भरमार है और हरियाणा में कहें तो सबसे ज़्यादा हॉट सीट हरियाणा में कलायत हलके की रहने वाली है। और आज इसी कड़ी में मेरे साथ मौजूद हैं Sunil Kundu रोहेड़ा जी। तो बड़ी बात यह है कि ये सुरजेवाला गुट के नज़दीक बताए जाते हैं और कलायत हलके से चुनाव लड़ने के इच्छुक हैं और अपने दावे चुनावी वादे लेकर लगातार लंका लोगों के बीच मिल भी रहे हैं, लेकिन जनता इनको कितना पसंद करेगी वो देखने वाली बात होगी। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
सबसे पहले तो Kaithal bag news के सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार।
सर, लोगों की एक शिकायत है कि आप चुनाव के नज़दीक आते ही थोड़ा सक्रिय हो जाते हैं और तीन चार महीने जब रह जाते हैं चुनाव के तो थोड़ा सा गायब भी हो जाते हैं, कितनी सच्चाई है?
ये तो बिल्कुल सरासर झूठ है। मैं तो अब की बार ही, या तो मैं पहले किसी चुनाव के नज़दीक आके मैं सक्रिय हुआ हूँ, मैं तो पहली बार विधानसभा के लिए सक्रिय हुआ हूँ, इससे पहले मैं कभी सक्रिय नहीं हुआ और लगातार सक्रिय ही रहूँगा।
तो कलायत हलके में क्या मुद्दे देखते हैं जिनका आप चाहते हैं कि सबसे पहले प्राथमिकता के तौर पर उनका समाधान होना चाहिए?
कलायत हलके में सबसे पहले तो चिकित्सा और शिक्षा, ये दोनों चीज़ सबसे पहले प्राथमिकता के आधार पे होनी चाहिए ये। और इसके बाद कलायत हलका के गांव-गांव में सड़क, जो टूटी सड़क पड़ी है, इनका समाधान होना चाहिए।
कोई विजन है आपके पास कि एजुकेशन को लेकर कलायत में ऐसे ऐसे काम हो सकता है, क्योंकि जनता तो देखो विजन देखती है सर।
कलायत में अगर कांग्रेस का राज आया तो कोई कलायत के अंदर कोई बड़ी फैक्ट्री लगे जिससे हल्का की या डिस्ट्रिक्ट की पूरा कलायत इसकी कैथल की बेरोजगारी दूर हो, तो ऐसा कोई,
जी जी
हाँ जी, इसमें ऐसा कोई रिक्वेस्ट करेंगे ऊपर बाहर की कोई बड़ी कंपनी है, जैसे नवीन जिंदल जी की कोई बड़ी कंपनी यहाँ स्थापित करे जिसमें कई हज़ारों युवाओं को रोज़गार मिले।
लोग ज़्यादातर अब कांग्रेस की तरफ रुख कर रहे हैं, क्या बात है, ज़्यादा टिकटार्थी हो गए हैं कांग्रेस में भी।
आदमी ज़्यादा टिकटार्थी इसलिए हैं क्योंकि अब की बार सबको, मैं नहीं कह रहा, लोग कह रहे हैं, सबके मन पे कांग्रेस कांग्रेस है। ये भी बोल रहे हैं कैंडिडेट को आए वोट कांग्रेस को देंगे।
अच्छा, तो मान लीजिए आप ही के पार्टी से कई सारे टिकटार्थी हैं, आपको टिकट ना दिया जाए, ऐसी एवज में आप क्या करेंगे?
हाँ जी। अगर मेरे को नहीं टिकट मिली ऐसी एवज में जिस और भाई को किसी को टिकट मिलेगी मैं उसके साथ रहूँगा।
आपकी उम्मीदें कितनी हैं, लोग कितनी कास कर रहे हैं कि आप टिकट की दौड़ में कहाँ देखते हैं खुद को?
देखो, हर आदमी अपना पलड़ा मजबूत बताता है। मैं टिकट की दौड़ में हूँ तो मैं मेरा छत्तीसगढ़ में कारोबार छोड़ के मैं यहाँ हल्का में दिन रात पूरी मेहनत कर रहा हूँ। मैं सुबह आठ बजे नहा के तैयार हो जाऊँ, रात में दस बजे घर जाता हूँ रोज।
लोग क्यों चुने सुनील को, सुनील में क्या है, बाकी उम्मीदवारों से किस तरह अलग मानते हैं खुद को आप?
बाकी उम्मीदवारों से मैं अपना, मेरे साथ मेरा पूरा गांव और गुआंड और लोगों का मेरे साथ लगाव है। वो आप बेशक हल्का में जाओ, कहीं भी आप पता करो। मैं पहले भी जिला पार्षद बनाया था इलाका ने, उसमें मैंने काम किए, तभी तो मैं उन गाँवों में जाके अपना छाती के बटन खोल कर कह दी हूँ, भाई साहब मेरी मदद करो। अगर मैं उनसे उनकी बातों पे खरा नहीं उतरता तो उनको के मुंह लेकर मैं उनके पास जाता। हाँ जी।
इसी हलके में बलराज कुंडू भी थोड़ा एक्टिव हो रहे हैं, आप ही के गोत्र से भी आते हैं वो, और तितरम कैलरम या आसपास के गांव गोहान में अपनी पैठ भी थोड़ी सी बनाई है उन्होंने। क्या लगता है कि उनके साथ जाना उचित रहता कांग्रेस के बजाय?
ना, मैं तो कांग्रेस के साथ रहूँगा, मैं उनके साथ नहीं जाऊँगा।
तो वर्तमान जी, जी।
हल्का कांग्रेस पार्टी को चाह रहा है।
हाँ, आप भी कांग्रेस को चाह रहे हैं।
हाँ, मैं भी कांग्रेस को चाह रहा हूँ।
कांग्रेस आपको कितना चाह रही है?
वो तो पार्टी को पता कितना चाह रही है। कांग्रेस मेरे को चाह रही है, तभी कांग्रेस पार्टी के बड़े सीनियर नेताओं ने मेरे को बोला है, भैया इलाका में तैयारी कर, अगर आपका पलड़ा मजबूत हुआ, आपकी तैयारी मजबूत हुई तो टिकट देंगे, जिसका भी पलड़ा मजबूत होगा उसको टिकट मिलेगी। हाँ जी।
अभी पिछले कार्यकाल में राज्य मंत्री यहाँ से चुनकर गई, कलायत हल्के को इतनी बड़ी नुमाइंदगी मिली, देखो कैबिनेट स्तर का पद भी मिला राज्य मंत्री को, तो आप उस एवज में क्या चाहते हैं कि हल्के के काम नहीं हुए उस तरीके से जिस तरीके से होने चाहिए थे?
जिस तरीके से हल्का ने वोट दिए थे बेचारी बेचारी करके, उस तरीका से हल्का का विकास तो नहीं है, उसने खुद का विकास जरूर किया। आप कभी उस तरफ आओ, किसी भी गांव की सड़क हो, हमारी तो पाँच साल तक जिस दिन से वो विधायक बनी थी, किठियाना से राजौंद की सड़क देखो, किसी भी गांव का बाईपास देखो, किसी भी गांव की सड़क देखो, आपके पत्रकार गए हुए थे, कोई नई सड़क बनी थी उसको हाथ से ऐसे उखाड़ रहे थे, वो बिल्कुल साथ साथ उखड़ रही थी। तो ऐसे इसका मतलब या तो जो कॉन्ट्रैक्टर है इनके साथ इसकी साठ गांठ है, सीधा सीधा। जब गवर्नमेंट पैसा दे रही तो काम तो पूरा लेना चाहिए। ये थोड़ा आज सड़क बनाई और वो एक हफ्ता में सड़क उखड़ गई, तो ऐसी सड़क।
अभी आजकल की राजनीति कलायत में आप देख रहे हैं, दो या तीन सालों से जनता नेता को देखती है कि वो प्रोटेस्ट कर रहा है, धरने दे रहा है, जनता की आवाज़ उठा रहा है। Sunil Kundu इस तरीके से नहीं नजर आए कलायत में, तो क्या लगता है जनता फिर भी पसंद करेगी?
मैं चाहे किसान आंदोलन हो चाहे और हो, हर काम में मैं बढ़ चढ़ कर भाग लेता हूँ। और ये पता जो आप मेरे से पूछ रही है तो मेरे गांव में जाके या मेरा उस वहाँ जाके पूछो, भाई सुनील जो सामूहिक काम है, सीर के काम है, साजले काम है, उनमें सुनील अग्रणी रहता है या नहीं रहता, इसका जवाब मेरे गांव वाले दे देंगे आपको। हाँ।
तो अब ये गांव की लहर बाकी गांव गोहान तक पहुंची या नहीं पहुंची?
अपनी तो चारों तरफ लहर पहुंच रही है जी, गांव में, गुआंड में, इलाका में, सारा को। मैं गांव-गांव जा रहा हूँ और सबसे नम्र निवेदन कर रहा हूँ, तो लोग मेरे को पूरा स्नेह और प्यार दे रहे हैं, मेरे साथ जुड़ रहे हैं।
तो ये स्नेह प्यार क्या वोट में तब्दील होगा?
जरूर होगा तब्दील। आदमी का तो आदर मान बोलचाल से पता चल जाता है ये आदमी कितना चाह रहा है अपने को। हाँ जी,
चलिए, बहुत बहुत शुभकामनाएं सर आपको।
Thank you, धन्यवाद।
तो सुनील मेरे साथ थे और बता दिया 2024 चुनाव किस तरीके का रहेगा और अपनी तरफ से किस तरीके की इनकी रणनीति रहेगी। फिलहाल Kaithal bag news के साथ इतना ही।